दोस्तों एक ऐसी गलती इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं जो कि बहुत सारे लोग कर रहे हैं। आप वो गलती भूल कर भी ना करना, वरना अच्छे खासे व्यूज देने वाला चैनल डेड हो जाएगा। दोस्तों आप लोगों के कमेंट से मुझे पता चला कि आप भी वो गलती कर रहे हो, और अगर वो आप गलती करते रहे तो क्या होगा, आपका चैनल इन फ्यूचर डेड हो जाएगा। और अगर आप नहीं कर रहे तो आपके कमेंट से पता चला कि इन फ्यूचर आप करोगे। वो क्या है गलती, मैंने स्क्रीनशॉट ले लिए हैं आप लोगों के कमेंट्स के, मैं आप लोगों को पढ़ के सुनाता हूं। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं दोस्तों, एक लाख सब्सक्राइबर बहुत सारे लोगों के हैं, काफ़ी ऐसे यूट्यूबर हैं जिनके एक लाख सब्सक्राइबर हैं, ना तो उनके इतने व्यूज़ आते हैं और ना वो इतनी अर्निंग कर रहे हैं। क्योंकि जो मैं आपको गलती बताने वाला हूं वो इसको गलती समझते ही नहीं हैं, वो कहते हैं ये गलती नहीं है। इसी वजह से ना वो ज़्यादा पैसे कमा पा रहे हैं और ना ही ज़्यादा व्यूज़ ले पा रहे हैं, और अपनी अर्निंग भी नहीं दिखाते। कहते हैं यूट्यूब की पॉलिसी के खिलाफ है, लेकिन सच तो ये है कि वो कमाते ही बीस पच्चीस हज़ार हैं। वो आपको क्या आप दिखाएं, दिखाएंगे तो उनका खुद का इमेज खराब होगा कि यार इतने कम पैसे कमाते हो और इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर। तो दोस्तों अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कौन सी चीज़ मैं कर रहा हूँ जो कि मैं यूट्यूब के अल्गोरिथम को समझ के कर रहा हूँ। मैंने तीन सालों में सिर्फ यूट्यूब का अल्गोरिथम समझा है, मैं उसके हिसाब से चलता हूँ। मैंने सोचा कि यार इतने बंदे तो होंगे नहीं, इतनी टीम यूट्यूब की जो कि हर एक बंदे की वीडियो देखेगी, लाखों अपलोड होती हैं एक दिन में वीडियोस। तो ये सॉफ्टवेयर को समझो, ये जैसे काम करता है वैसे वीडियोस डालो, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा आएगा। ज़रा पैसा भी इंपॉर्टेंट है, ज़ाहिर ज़रूरियात हैं, अल्लाह ताला ने पेट लगाया, खाना पीना है। तो आप भी यूट्यूब पे चैनल बनाया तो ज़ाहिर इसलिए बनाया ना कि आप पैसे कमाओगे, अपनी ज़िंदगी को आसान करोगे। हाँ कहीं ना कहीं होता है कि मैं दूसरों की हेल्प करना चाहता हूँ, लेकिन मकसद तो यही होता है ना कि यार पैसा आए, ठीक है। तो अब मैं आप लोगों को बताता हूँ दोस्तों, ये भाई ने कमेंट किया है, यार वस्त हवी एक वीडियो बार बार अपलोड कर रहे हो, कोई और इन्फॉर्मेशन नहीं है आपके पास। एक कमेंट्स, ये पाँच सौ कमेंट्स में से सिर्फ तीन आए हैं। मैंने कहा चलो भाइयों की थोड़ा हो सकता है गलत कॉन्सेप्ट हो माइंड में, तो मैं क्लियर कर दूं। दूसरा पढ़ते हैं, यार कोई नया नहीं है, बस एक बात बार बार दोहराना पड़ता है, नया कुछ नहीं दिखा, बस चैनल चला रहे हो, ठीक है, मतलब नया कुछ नहीं ला रहे, एक ही चीज़ को आप बार बार दिखा रहे हो। दूसरा कमेंट्स। तीसरा, कुछ व्यूज़ के बाद वीडियो रुक जाती है, ये एक बात पकड़ी हुई है, एक वीडियो आपके अच्छे व्यू आ गए तो बस एक ये बात पकड़ी बैठ पकड़ी बैठे, मेहरबानी बंद करो, बंद कर दो। क्या मतलब? ये सिर्फ तीन कमेंट्स आए हैं जो मैंने कल वीडियो अपलोड किया उसके नीचे, बाकी सब अच्छे कमेंट आए हैं, पाँच छः सौ कमेंट्स में से सिर्फ यही। इन्होंने क्या कहा, एक ही बात पकड़ी हुई है, वीडियो रुक जाए तो व्यूज़ कैसे बढ़ाएं, वीडियो रुक जाए तो व्यूज़ कैसे बढ़ाएं, कोई और भी तो बात कर लो। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ जो मैंने कल वीडियो अपलोड की, अगर वो मेरी ऑडियंस इंटरेस्ट ना लेती तो वो टॉप नंबर वन पे ना चल रही होती, इस पे नंबर वन पे रैंक ना कर रही होती और उसके चौदह घंटों में दस हज़ार व्यूज़ ना आते। एक मिनट मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। आपको मैं कुछ ऐसी चीज़ें समझाने वाला हूँ इस वीडियो के थ्रू कि जो आप लोगों को कोई नहीं बताएगा। आगे करके दिखाता हूँ। छप्पन छप्पन सब्सक्राइबर सिर्फ रातों रात बढ़ गए। और YouTube क्या कह रहा है कि more regular viewer are choosing to watch this video helping to increase its reach, यानी कि आपकी जो रोज़ाना वीडियो देखते हैं वो ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं, इसी वजह से हम क्या कर रहे हैं कि आपकी वीडियो की रीच बढ़ा रहे हैं। तो आप लोग कह रहे हो, ये जो तीन लोग, ऐसे और भी लोग और सोच रहे होंगे, अगर मैं इनकी बात मानूं तो मैं ये टॉपिक छोड़ के किसी और टॉपिक पर बनाना वीडियो शुरू कर दूं तो ना तो मेरे इतने अच्छे व्यूज़ आएँ और ना मेरी इतनी अच्छी अर्निंग हो। अब क्या है दोस्तों, मेन पॉइंट YouTube का एल्गोरिथम आप लोग समझो वो कैसे काम करता है, वरना आप लोग भी बस इसी चक्कर में कहोगे कि यार ऑडियंस बोर हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, अच्छे पैसे नहीं कमा पाओगे, थोड़े से हज़ारों में ही रहोगे। लाखों में जाना तो YouTube के सॉफ्टवेयर को समझना पड़ेगा। दोस्तों मैं आप लोगों को यहाँ पर समझाता हूँ YouTube का सॉफ्टवेयर क्या है। दोस्तों जब आपकी एक वीडियो वायरल होती है ना, ये ध्यान से समझना, कुछ पॉइंट है, मैंने मतलब पहले बताया लेकिन इतना डिटेल में नहीं बताया, आज मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। जब आपकी एक वीडियो वायरल हुई, ठीक है, वो यही वायरल होगी कि व्यूज़ क्यों रुक जाते हैं आपके, ठीक है, व्यूज़ क्यों रुक जाते हैं। तो अब क्या है कि ज़्यादा जो आपके व्यूज़ आए, मान लो एक लाख आपके व्यूज़ आ गए इस वीडियो पे, अब इससे एक लाख लोग आपके साथ एक टाइप के जुड़ गए, इसमें से तो एक लाख ने सब्सक्राइब नहीं किया होगा, हज़ार ने किया होगा, लेकिन ये व्यूज़ रुकने वाली वीडियो पे एक लाख व्यूज़ आए। अगर मैं दोबारा इस पे वीडियो बनाता हूँ ना, ये पॉइंट ध्यान से समझना, आगे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं गलती बताऊंगा। अगर मैं इसी टॉपिक पे दोबारा वीडियो बनाऊंगा ना तो ये लाख लोगों के पास मेरी वीडियो जाएगी, इन्होंने भले सब्सक्राइब नहीं भी किया हुआ। जब ये लाख के पास जाएगी तो क्या होगा, मेरे व्यूज़ कितने, किसी पे बीस हज़ार आ जाएंगे, किसी पे तीस हज़ार, किसी पे चालीस हज़ार, समझ गए। अब देखो गलती, अगर मैं सोचूं कि यार इस पर तो मैंने बना दी वीडियो, मैं ऐसा नहीं कर रहा कि जो अंदर कंटेंट है वो भी सेम रखा हुआ है, सेम नहीं रखा हुआ। मैं मेरा जो यानी कि आप कह लें तीन सालों का तजर्बा है, हज़ारों टॉपिक है मेरे पास इस पे कि वीडियो क्यों रुक जाती है, तो मैं अपना अलहदा अलहदा एक्सपीरियंस शेयर करूं कि इस वजह से भी रुक जाती है, इस वजह से भी रुक जाती है, इस वजह से भी रुक जाती है। तो अब यहाँ पे पॉइंट समझो, अगर ये जो रुकने वाली जगह पे मैं कोई और वीडियो बना देता हूँ कि मैं ये कौन सा माइक यूज़ करता हूँ, मान लो फॉर एग्जाम्पल या मैंने कल वीडियो बनाई कि मैं साइड पे ये जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है ये कैसे लगाता हूँ, उस पर आए फाइव के व्यूज़ और उसके बाद वो रुकी पड़ी है, इतने ज़्यादा उस पर व्यूज़ नहीं आ रहे। तो अब मैं ऐसी वीडियो बनाऊंगा तो क्या होगा, ये इन लोगों के पास एक दफ़ा वीडियो जाएगी एक लाख लोगों के पास, इसके पास दोबारा फिर बनाऊंगा फिर इसके पास जाएगी, फिर बनाऊंगा फिर इनके पास जाएगी, एक लाख लोगों के पास। तीन चार वीडियोस बनाऊंगा तो इनके पास जाएगी, जब मैं पांचवी बनाऊंगा तो वो बस यहाँ पे रुक जाएगी। समझ गए पॉइंट। अब जब ये यहाँ पे रुकेगी तो ये सिर्फ थोड़े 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 से लोगों के पास जाएगी, टू के व्यूज़ आ जाएंगे, वन के व्यूज़ आ जाएंगे। फिर मैं अगर ऐसे ही डालता रहूँगा, इनके पास तो जानी नहीं है वीडियो, यहाँ से तो मैंने रास्ता खुद ही बंद कर लिया। फिर ये वन के views, five hundred views, two hundred views, hundred views, और मैं बैठ जाऊँगा राम सुकून से ठंडा होके कि लो जी कर लो कि ओनू भांडा, सौ व्यूज़ लेके बैठ गया हूँ। गलती किसकी है, मेरी या किसी और की? मेरी ही गलती है। अब यहाँ पे कुछ लोग कहते हैं कि यार एक ही टॉपिक कितनी देर तक हम लेके चलेंगे। बहुत ज़बरदस्त पॉइंट है, इसको भी अब आपने ध्यान से समझना है दोस्तों। अब क्या है कि YouTube हमें पांच दफ़ा, तकरीबन चार पांच दफ़ा मौका देता है जो वीडियो वायरल हुई होती है उन व्यूअर के पास हमारी वीडियो भेजने का। तो आप ये कर सकते हो जो मैं अभी कर रहा हूँ, मैं एक वीडियो बनाता हूँ कि वीडियो रुक जाए तो क्या करें, YouTube इनके पास भेजता है, ये देख लेते हैं, उसमें से मेरे बीस तीस चालीस हज़ार व्यूज़ आ जाते हैं। एक पॉइंट ये। उसके बाद मैं टॉपिक चेंज कर देता हूँ। फिर क्या होता है, जब मैंने टॉपिक चेंज किया, मैंने कोई बना दिया कि मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे लगाता हूँ, या मैं कॉन्फिडेंस से कैसे बात कर लेता हूँ, मैं कहाँ रहता हूँ, मैं कौन सा माइक यूज़ करता हूँ, ऐसी कोई भी वीडियो बना दी है, यूट्यूब का कोई अपडेट बता दिया, तो उससे क्या हुआ, यूट्यूब दोबारा इनके पास भेजेगा, इनमें से कुछ लोग मेरी वीडियो देख लेंगे। उसके बाद क्या होगा, जब कुछ लोग इनमें से मेरी वीडियो देखेंगे, कुछ नहीं देखेंगे, यूट्यूब दोबारा जब मैं नहीं बनाऊंगा ना वो भी उनके पास भेजेगा। लेकिन मैं जो अगली बनाऊंगा, दूसरी के बाद तीसरी, फिर मैं व्यूज़ रुकने के बारे में बता बना दूंगा, फिर यूट्यूब इनके पास भेजेगा, ये फिर देख लेंगे। अगली दफ़ा फिर कोई और टॉपिक पे, यानी कि एक टॉपिक हट जाऊंगा, जो वायरल हुई है उस टॉपिक पे नहीं बनाऊंगा, कोई और हट के टॉपिक, फिर उस पर कुछ व्यूज़ आएंगे, मतलब उस पर दस हज़ार आ गए, लेकिन फिर ये इस पर बना दूंगा, उस पर फिर तीस हज़ार आ गए, फिर हट के कोई टॉपिक बना दूंगा, उस पर मान लो पाँच हज़ार आ गए, फिर इसी पे बना दूंगा कि व्यूज़ रुक जाए तो क्या करें। समझ गए, जो वायरल हुई है उस पर भी बनाते रहें और भी बनाते रहें, उस पर भी बनाते रहें, मिक्स कंटेंट थोड़ा करते रहें, मिक्स कंटेंट नहीं, कैटेगरी सेम ही, टॉपिक मिक्स। दोस्तों ये थोड़ा पीछे शोर है, इसका एडजस्ट कर लेना, बाइक वाली दुकान है पीछे, तो ये आपने बस इस चीज़ का ख्याल रखना है, ठीक है। लोग क्या करते हैं, टोटली टॉपिक चेंज हो जाता है उनका। जैसे कि अब ये मेरी व्यूज़ वाली वीडियो ज़्यादा रैंक कर रही है, यूट्यूब इसको आगे रेकमेंड कर रहा है, तो मैं यहाँ से हट के सब्सक्राइबर की तरफ आ जाऊँ और टॉपिक पकड़ लूँ कि मैं वीडियो कैसे शूट करता हूँ, मैं कौन सा मोबाइल यूज़ करता हूँ, सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएँ, और इसके अलावा सब्सक्राइबर हाइड कैसे करें, वीडियो वायरल कैसे करें, चैनल ग्रो कैसे करें, व्यूज़ को छोड़ ही दूँ मैं, तो क्या होगा, आहिस्ता आहिस्ता पाँच सात वीडियो डालूंगा, इनके पास जानी बंद हो जाएगी। जो वायरल हुई वो तो एक लाख आ गए, लेकिन इससे जो मैं मज़ीद फ़ायदा उठा सकता था वो नहीं उठा सका।
समझ गए पॉइंट? तो आपने आपकी जो वायरल हुई है उस पर भी बनानी है, फिर कोई आप जो अपनी पसंद का टॉपिक बनाना चाहते हैं वीडियोस उस पर बनानी है, फिर जो वायरल हुई है उसके रिलेटेड, फिर इस तरह करते जाएंगे। उनके पास तो आपकी जाती रहेगी, लेकिन जो दूसरी है उस पर भी चांस है कि थोड़े थोड़े आते रहेंगे। इस तरह आप आहिस्ता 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 उनमें से भी कोई वायरल हो जाएगी, फिर टॉपिक चेंज भी होता रहेगा और आपका काम भी चलता रहेगा। तो खैर दोस्तों आज के लिए इतना ही। चैनल पर पहली बार आए तो ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोस बनाता रहता हूँ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।